असलेम वालेकूम एवरिवन और वेलकम तो मैं चैनल एस्पारेंट्स और फ्यूचर एज वाल नो डैट लास्ट फोर वीडियो लेक्चर्स में हमने क्लॉक प्राब्लम से रिलेटिड फोर ट्रिक्स डिसकस किये थे तो आज हम उनका पार्ट फाइव डिसकस करने जा रहे हैं प्रिविएस पार्ट के लिंक्स आपको नीजे डिस्क्रिप्शन में दिये गए हैं लेक्चर स्टार्ट करने से पहले ऐसे तमाम स्टुडेंट्स जो इस चैनल पे नियू हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें पार्ट फॉर में हमने टाइम्स को एड करना सीखा था तो पार्ट फाइव में हम उनकी सब्ट्रेक्शन डिसकस करेंगे कि अगर आपको दो टाइम दिये जाएं तो उनको सब्ट्रेक्शन कैसे किया जाता है तो यह आपके पास question है सब्ट्रेक्ट 5 आर्स 24 मिनिट्स फ्राम 9 आर्स 56 मिनिट्स दो टाइम आपको दिये गए हैं सब्ट्रेक्शन करके बताना है याद रखिए जिस चीज के साथ फ्रॉम लिक्खा होता है उसको आप उपर रखते हैं और दूसरी वैल्यू को आप नीचे रखते हैं तो यहाँ पर फ्रॉम किस के साथ है 9 गंटे 56 मिनिट्स के साथ इसको हम उपर रखेंगे और जो 5 गंटे 24 मिनिट उसको हम नीचे रखेंगे तो हम पहले दो कालम बना लेंगे आर्ज का और मिनिट्स का अब फ्रॉम किसके साथ है 9 आर्ज 56 मिनिट्स तो हमने उसको उपर रखा और दूसरी वैली कौन सी है 5 आर्ज 24 मिनिट्स उसको हमने नीचे रखा आस फाइनल आंसर किया आएगा 4 आर्ज 32 मिनिट्स अब इस ट्रिक से रिलेटिट एक सेकेंड केस है जिसमें थोड़ी सी मोडिफिकेशन है और थोड़ा से कंप्लिकेटिट भी है तो और से देखिएगा सब्ट्रेक्ट 4 आर्ज 56 मिनिट्स फ्रम 10 आर्ज 27 मिनिट्स तो मैंने बताया था कि जिसी इसके साथ फ्रॉम होगा उसको हम उपर रखेंगे और दूसरी वैल्यू को हम नीचे रखेंगे तो हमने ये आर्ज और मिनिट्स का कॉलम बना लिया अब वो गया है 10 फ्रॉम किसके साथ लिखा हुआ 10 आर्ज 27 मिनिट्स तो हम 10 आर्ज 27 मिनिट्स को ऊपर रखेंगे और दूसरी वैल्यू कौन सी है 4 आर्ज 56 मिनिट्स तो हम 4 आर्ज 56 मिनिट्स को नीचे रखेंगे और अब हम सब्ट्रेक्ट करेंगे पीछे वाले क्वेश्चन में क्या था नीचे वाले वैल्यू बड़ी थी नीचे वाले वैल्यू छोटी थी तो असानी से सब्ट्रेक्ट हो गया था लेकिन इस क्वेश्चन में मिनिट्स वाले काला में आप देख सकते हैं कि उपर वैल्यू छोटी है नीचे value बड़ी है 27 is smaller than 56 तो subtraction is not possible तो subtract करने के लिए हमें left side से एक number से एक number carry लेना पड़ेगा तो यह वो modification है आप गोड़ से देखिएगा carry किस्तन लेते हैं सबसे पहले आप hours वाले column से जब एक carry लेंगे तो आप 10 को कर देंगे cross और पीछे आपके पास 9 गंटे बच जाएंगे तो मैंने यह 10 को काटके 9 लिख दिया एक कहां से लागया एक कहां से लागया एक हमने carry ले लिया अब वो एक carry minutes वाले column में shift कर देंगे आप देख सकते हैं कि हम जो एक carry ले रहे हैं वो एक घंटा carry ले रहे हैं और वो जब minute वाले column में जाएगा तो वो 60 minutes के एक हो लोगा क्यूं क्यूं क्यूंकि एक गंटे में 60 minute होते हैं तो वहाँ 7 minutes औरेडी मौझूद हैं एक गंटा यानिके 60 minutes हम carry लेकर आ रहे हैं वो इस 27 में add up हो जाएंगे तो आप इसको कैसे लिखेंगे 27 minutes पहले से मौझूद थे उसमें हमने 60 minutes carry लिया यानिके एक गंटा carry लिया उसको हम इसमें add up कर देंगे तो 27 plus 60 तो यहाँ पर आप उपर वाला जो 27 है उसको cancel out कर देंगे क्यों क्यों क्योंकि आप हम carry लेकर new value generate कर लिया है तो वह आपके पास कितनी बनेंगी 27 में 60 आप add up कर देंगे तो वह आपके पास 87 बन जाएगा तो अब आपने 87 में से जब 56 निकालना तो यह असानी से सब्टेट कर सकते हैं तो आप 87 में से 56 निकालें तो आपके पास 31 बचेगा और अब आप 9 में से 4 hours माइनस करेंगे तो आपके पास 5 बचेगा तो आपके पास जो final answer आएगा वो 5 hours 31 minutes आएगा जिस ट्रिक्स अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें इसी ट्रिक्स रिलेटिड एक last question डिसकस करते हैं इसमें carry लेना हो सब्ट्रेक्ट 7 hours 42 minutes from 16 hours 19 minutes तो आपको बताया था कि जिस value के साथ from होता है उसको उपर रखते हैं तो हम पहले दो कालम बना लेंगे hours वाला और minutes वाला अब from 16 hours 19 minutes के साथ है तो हम इसको उपर रखेंगे 16 hours 19 minutes और दूसरी value कौन सी है 7 hours 42 minutes तो इसको हम नीचे रखेंगे 7 hours 42 अब हम इसको करेंगे subtract अब आप once again देख सकते हैं कि उपर वाली value छोटी है minutes वाले कॉलम में subtraction is not possible तो हमें एक number carry लेना पड़ेगा तो हम hours वाले में से जब एक number carry लेंगे तो हम 16 को cross कर देंगे पीछे हमारे पास 15 गंटे बाद जाएंगे तो इसलिए मैंने 16 को काट कर 15 लिख दिया है अब वो जो एक carry है वो minutes वाले कॉलम में shift हो जाएगा अब आपको पता है कि हम जो carry ले रहे हैं वो एक घंटा carry ले रहे हैं और वो जब minute वाले कॉलम में जाएगा तो वो 60 minutes के equal होगा वहाँ पे 19 minutes और रेड़ी मौझूद हैं ये 60 minutes वो जाके add up हो जाएंगे कैसे होंगे देखिएगा देखें सबसे पहले 90 minutes already मौझूद हैं हमने एक घंटा carry लिया वो minutes वाले कॉलम में आके 60 minutes के equal होगा तो प्लस 60 आ जाएगा अब जो उपर वाले 90 हैं उसको आप cross कर देंगे क्योंकि अब हमारे उस new minutes मन चुके है 19 प्लस 60 इसको आप simplify करें तो ये बनते है 79 अब आप 79 में से 42 सब्ट्रेट कर दें तो ये आपके पास 37 बनता है 15 में से 7 hours माइनस कर दें तो ये आपके पास 8 बनता है तो आपके पास ज है सब्ट्रेक्ट 9 hours 49 minutes from 22 hours 17 minutes अब आप वीडियो को इदर पॉस करें इस question को complete करें जैसे मैंने ट्रिक में उपर elaborate किया है उसी तरह कैरी ले के आपने minutes वाले कॉलम में add up करने हैं और आपके final answer निकाले और फिर वीडियो को resume करके आप अपना answer check कर सकते हैं तो ये आपके पास answer है quiz का 12 hours 28 minutes तो अगर आपका answer 12 hours 28 minutes आ रहा है तो it means आपको tricky proper understanding हो चुकी है जो students get, net और head की preparation के लिए हमारा one-to-one online course जोईन करना चाहते हैं वो दिये गए whatsapp नमबर पर contact कर सकते हैं या दिये गए email पर contact कर सकते हैं उनको इंशाला बहुत अच्छी preparation करवाई जाएगी Thank you for watching full video. Please like, share and subscribe for more video lectures. Take care. Allah Hafiz. Assalamualaikum.